नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में अपन इंग्लिश की कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं कि यहाँ पर आपकी इंग्लिश की कट ऑफ वो कितनी जाने वाली है। और दोस्तों, आप इस चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, अभी तक तीन रिजल्ट आ चुके हैं, उसके आधार पर इस कट ऑफ की अपन वो बात करने वाले हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले अपन बात करते हैं जनरल कैटेगरी में कि यहाँ पर जनरल कैटेगरी में आपकी कितनी कट ऑफ जाने वाली है। तो दोस्तों, आप मान सकते हो कि नब्बे क्वेश्चन जिनके यहाँ पर नब्बे क्वेश्चन सही हो रहे हैं उनका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट और सिलेक्शन हो जाएगा। कितने? नब्बे क्वेश्चन पर हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होने वाला है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर ओबीसी ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर लगभग दोस्तों इसी के आसपास ही रहने वाले जो फाइनल मेरिट है, आप मान सकते हैं कि अट्ठासी से उन्यासी क्वेश्चन जिनके भी यहाँ पर अट्ठासी से उन्यासी क्वेश्चन राइट है वो यहाँ पर ओबीसी में सिलेक्शन वो ले लेगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर एमबीसी एमबीसी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ यहाँ पर ओबीसी से कम जाने वाली है, लगभग यहाँ पर 85 से 86 क्वेश्चन जिनके यहाँ पर राइट हो रहे हो आराम से एमबीसी में यहाँ पर सिलेक्शन लेने वाला है। दोस्तों, ये जो कट ऑफ है वो मैं मेल नॉन टीएसपी की बता रहा हूँ, किसकी? मेल नॉन टीएसपी की। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर ईडब्ल्यूएस, अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर एमबीसी से इसकी कट ऑफ वो कम रहने वाली है, लगभग 82 से 83 क्वेश्चन जिनके राइट हो रहे हैं ईडब्ल्यूएस में, वो यहाँ पर आराम से सिलेक्शन ले लेगा। फिर यहाँ पर बात करते हैं एससी, एससी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर 80 से 81, जिनके यहाँ पर 80 से 81 क्वेश्चन वो राइट हो रहे हैं उनका यहाँ पर एससी में सिलेक्शन हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर एसटी, एसटी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर आप मान सकते हैं 78 क्वेश्चंस या फिर 75, 75 से 78 क्वेश्चन के बीच में यहाँ, यहाँ पर रहने की पूरी पूरी संभावना है। फाइनल सिलेक्शन में यहाँ पर लगभग यहाँ पर 75 क्वेश्चन रहने की पूरी पूरी संभावना वो बन रही है। तो दोस्तों, ये थी यहाँ पर एक कट ऑफ का अनुमान। और दोस्तों, अगर फीमेल कैटेगरी की बात करें, किसकी? फीमेल कैटेगरी, तो आप लगभग सभी कैटेगरीज में दो से तीन नंबर, दो से तीन नंबर क्वेश्चन वो कम कर लीजिएगा यहाँ पर मेल कैटेगरी से, वो आपकी एक तरह से मान सकते हैं कि एक फीमेल कैटेगरी की यहाँ पर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी यहाँ पर एक छोटा सा कट ऑफ का अनुमान। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।